Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2023 में। Art & Culture के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा दूसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जून महीने के Art & Culture के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल बाबा बंदा सिंह बहादुर जी के बारे में है। Minister of state for culture ने अभी हाल ही में एक इवेंट के दौरान national monument authority in event organise by, इस पूरे इवेंट को नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी ने ऑर्गेनाइज किया था, उसी दौरान एक पोस्टर रिलीज किया गया है जो उनके 306वें जो शहीदी दिवस है उसके पहले ही रिलीज किया गया। 9 जून को उनका शहीदी दिवस होता है। बंदा सिंह बहादुर, जिनका बचपन का नाम लक्ष्मण देव हुआ करता था, जिनका जीवन काल 1670 से सोलह, 1716 के बीच में रहा, ये एक सिख वॉरियर थे, सिख खालसा आर्मी के कमांडर भी थे। महज 15 वर्ष की आयु में इन्होंने अपना घर छोड़ दिया जब ये एक हिंदू सेंट बनना चाहते थे, एक साधु बनना चाहते थे, जहां पर इन्होंने अपना नाम रखा माधो दास। माधो दास इन्होंने नाम लिया खुद के लिए। और नांदेड़ में इन्होंने एक मॉनेस्ट्री भी स्टैब्लिश की गोदावरी नदी के किनारे। 1708 में इनकी मुलाकात गुरु गोविंद सिंह जी के साथ हुई, जहां पर वो उनके शिष्य बन गए और गुरु गोविंद सिंह जी ने उन्हें नाम दिया बंदा बहादुर। इन्होंने जो खांदा है सोनीपत में, वहां पे फाइटिंग फोर्सेस को इकट्ठा किया गुरु गोविंद सिंह जी के बाद और मुगल एम्पायर्स के साथ एक बैटल छेड़ दी। इनका पहला मेजर एक्शन रहा जब उन्होंने 1709 में जो समाना, पटियाला का जो एरिया है वहां पर उस समय ये समाना की लोकेशन थी, उस पर जो मुगल प्रोविंशियल कैपिटल हुआ करती थी उस समय, उस पर अटैक करके उसे कैप्चर किया। फर्दर उन्होंने खालसा रूल को पंजाब में स्ट्रेंथन किया और जो भी एरिया खालसा रूल में आया वहां पे जमींदारी सिस्टम को समाप्त कर दिया गया और प्रॉपर्टी राइट्स दिए गए किसानों को जो खेत की जुताई किया करते थे, जो खेतों पे काम किया करते थे। बंदा सिंह जी को मुगल्स ने कैप्चर कर लिया। 1715-16 के बीच में मुगल्स ने उन्हें काफ़ी लंबे समय तक टॉर्चर किया और बाद में उन्हें जान से मार दिया। इस तरीके से वो शहीद हो गए। मेमोरियल की बात करते हैं। बाबा बंदा सिंह बहादुर वॉर मेमोरियल, ये छापर चीरी में है, मोहाली में, जहाँ पे जो एक बैटल हुई थी छापर, छापर चीरी की, उस बैटल को पोर्ट्रे किया गया है, जिसको लीड किया था मुगल्स की ओर से वजीर खान ने। मई 1710 का ये पूरा वॉर था या बैटल थी। इस डिसिसिव विक्ट्री के बाद जो सिख रूल है वो लाहौर से दिल्ली के बीच में स्प्रेड कर गया था। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल संत कबीर जी के बारे में है। इंडियन प्रेसिडेंट ने अभी हाल ही में संत कबीर एकेडमी को और रिसर्च सेंटर स्वदेश दर्शन योजना को इनॉग्रेट किया है। फर्दर जो भक्ति सेंट रहे संत कबीर जी, उन्हें उन्होंने श्रद्धांजलि भी अर्पित की मगहर में, जो कि एक लोकेशन है उत्तर प्रदेश में। ये लोकेशन आपको गोरखपुर से 30 किलोमीटर की दूरी पर मिल जाएगी। संत कबीर का जन्म वाराणसी में हुआ था। 1398 से 1448 के बीच में इन्होंने अपना जीवन जिया, या फिर ये डेट 1518 की है। इस डेट को लेकर काफी विवाद है, तो आप इसके पिछड़े में ज्यादा पढ़िएगा मत। संत कबीर एक लोअर कास्ट से बिलोंग करते थे, जो कि वीवर्स की कास्ट हुआ करती थी, जुलाहा कास्ट, जिन्होंने हाल फिलहाल में ही खुद को इस्लाम में कन्वर्ट किया था।
वो निर्गुणी ट्रेडिशन से बिलोंग करने वाले एक भक्ति सेंट थे, जिनका ये मानना था कि जो ईश्वर है वो एक है और वो फॉर्मलेस है, उसका कोई रूप नहीं है, कोई स्वरूप नहीं है। कबीर जी फेमस गुरु रामानंद जी के डिसाइपल भी थे और चौदहवीं शताब्दी के रामानंद जी एक वैष्णविक पोएट सेंट हुआ करते थे। संत कबीर को यह क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इस्लाम और हिंदुज्म के जो भी एलिमेंट्स थे उनको इकट्ठा किया, सिंथेसाइज किया। उनके विचार डीपली रेडिकल थे। वो अपने विचारों को लेकर काफ़ी वोकल थे। रिलीजियस या फिर जो कास्ट सिस्टम था उनको लेकर वो अक्सर तल्ख बातें कहा करते थे। उनका ये मानना था कि ईश्वर कहीं बाहर नहीं रहता जिसे आप मंदिरों में बिठा दें, भगवान हर व्यक्ति के भीतर रहता है, ये उनकी मान्यता थी। उनका ये कहना था कि हर कास्ट का व्यक्ति मोक्ष प्राप्त करने का अधिकार रखता है। सिख ट्रेडिशन में उन्होंने गुरु नानक जी को प्रभावित किया। हिंदूज उन्हें वैष्णविट सेंट के रूप में, जबकि मुस्लिम्स एक सूफी सेंट के रूप में याद करते हैं। कंपोजिशन की बात करें तो उन्होंने लिखे दोहा दो लाइन के, रमन या रमैनी चार लाइन के, और कुछ गाए जाने वाले कॉम्पोजिशंस जिसमें पद और सबद ये शामिल हैं। ऐसा माना जाता है कि इन्होंने इन कॉम्पोजिशंस को केवल वर्बली कहा और लिखा उनके शिष्य ने, क्योंकि उन्होंने खुद ही कहा था मही कागद छोयो नहीं कलम गयो नहीं हाथ। इससे ये समझ में आता है कि वो इलिटरेट थे। वो एक बहुत ही हम्बल ओरिजिन से थे। उनकी बातों ने, जो वो इगैलिटेरियन की समानता की बात कहा करते थे, इसने लोगों को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया और उसके रिजल्टेंट एक पंथ ओरिजिनेट हुआ जिसे कबीर पंथ कहा जाता है। कहानियों के अनुसार उन्होंने अपने जीवन के अंतिम समय में मगहर जाना पसंद किया और वहीं पर उन्होंने अपनी अंतिम जो समय है उसको बिताया और अपनी अंतिम सांस ली, क्योंकि उस समय एक मान्यता चला करती थी कि जो काशी में रहता है, जिसका जो जिसकी मृत्यु काशी में होती है वो स्वर्ग जाता है और जिसकी मृत्यु मगहर में होती है वो नर्क में चला जाता है। तो वो इसी चीज़ को लेकर अक्सर काफ़ी ज़्यादा ये जो किंवदंती थी उसे गलत साबित करना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने लिखा भी था, क्या काशी क्या ऊसर मगहर राम हृदय बस मोरा, जो काशी तन तजय कबीरा रामय कौन निहोरा। इसका मतलब यही था कि क्या फ़र्क पड़ता है कि वो काशी में मरते हैं या फिर मगहर में, क्योंकि उनके हृदय में राम है और अगर वो काशी में मर के स्वर्ग जाएंगे तो फिर भगवान राम का इसमें क्या क्रेडिट होगा। क्रेडिट तो तब होगा ना जब वो मगहर में मर के भी स्वर्ग जाएं। तो इस तरीके से उन्होंने अपनी जो अंतिम सांस है उसको मगहर में त्यागा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल शीतल षष्ठी के बारे में है। ये एक हफ्ते का फेस्टिवल है जिसे अभी हाल ही में उड़ीसा में ऑब्जर्व किया गया। हिंदू फेस्टिवल है जो उड़ीसा में मनाया जाता है, जहां पर भगवान शिव और पार्वती के विवाह को ऑर्गेनाइज किया जाता है। हिंदू कैलेंडर के मुताबिक ये ज्येष्ठ महीने के छठे दिन, मतलब ये ऑन the six day, छठे दिन ऑब्जर्व किया जाता है शुक्ल पक्ष में। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव जो बहुत गर्मी होती है उसे रिप्रेजेंट करते हैं, जबकि देवी पार्वती जो पहली बारिश होती है उसको रिप्रेजेंट करती हैं। इस विवाह के माध्यम से, इस ओकेशन के माध्यम से लोग अच्छी बारिश और अच्छे मौसम को इन्वाइट करते हैं या उसके लिए प्रे करते हैं। इसमें होता यही है कि एक फैमिली भगवान शिव को जबकि दूसरी फैमिली भगवान देवी पार्वती को अडॉप्ट कर लेते हैं और फिर पूरे ट्रेडिशंस एंड कस्टम्स के अकॉर्डिंग विवाह कंप्लीट करवाया जाता है।
शीतल षष्ठी यात्रा होती है उसके बाद, जो वेस्टर्न उड़ीसा का संबलपुर का एरिया है वहाँ पर इसे लार्जली देखा जाता है। पर देखिए हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो मेला खीर भवानी के बारे में है। कश्मीरी हिंदूज, जिन्हें लोकली पंडित्स के नाम से पुकारा जाता है, वो ज्येष्ठ अष्टमी के दिन मेला खीर भवानी टेम्पल में, जो कि सेंट्रल कश्मीर में जो गंडरबल डिस्ट्रिक्ट है वहाँ के तुलमुला में लोकेटेड है, एक जो मेला है वो ऑर्गेनाइज होता है, उसमें वो लोग शामिल होते हैं। टेम्पल गॉडेस रंगन्या देवी जी को डेडिकेटेड है। फेस्टिवल को मेला खीर भवानी के नाम से पुकारा जाता है। कश्मीर में हिंदूज के लिए एनुअल जो अमरनाथ यात्रा होती है उसके बाद इसे सबसे बड़ी गैदरिंग के रूप में देखा जाता है। ये टेम्पल जो है वो श्रीनगर सिटी से 30 किलोमीटर की दूरी पर है और कश्मीरी हिंदूज के लिए एक इंपॉर्टेंट साइट है पिलग्रिमेज का। जो टेम्पल है ये अपना नाम खीर से डिराइव करता है। खीर आप सभी लोगों ने खाई होगी, घरों में बनती है, उसी के नाम पर इस मेले का नाम खीर भवानी रखा गया है। यहाँ पर लोग ऑफरिंग के तौर पे गॉडेस को खीर चढ़ाते हैं और कई दफ़ा ऐसा देखा जाता है जो लोकल मुस्लिम्स होते हैं वो भी ट्रेडिशनली इस सेलिब्रेशन में शामिल होते हैं। यहाँ पर देखिए प्रश्न है, जो भी फेस्टिवल्स हैं उनसे क्वेश्चंस UPSC पूछती रहती है। कई दफ़ा ये प्रश्न पूछा जाता है कि ये फेस्टिवल किस कम्युनिटी से रिलेटेड है, जैसे कि चहिला साहिब फेस्टिवल, यहाँ पे कम्युनिटीज़ के साथ आपको इसको एसोसिएट करना था सिंधीज, नंदराज जाट यात्रा, गोंड्स, वारी वरकारी, संथाल्स, बताना था कौन सा पेयर करेक्टली मैच्ड है। अब इस दफ़ा तो UPSC ने थोड़ी कलाकारी कर दी है। पहले वो ऑप्शन दे देते थे कि पहला सही है, दूसरा तीसरा सही है, पहला तीसरा सही है। इस दफ़ा क्या कलाकारी हुई है आपने देखा ही है। वो बोल रहे हैं एक पेयर सही है, दो पेयर सही हैं, तीन पेयर सही हैं, मतलब आप एलिमिनेशन नहीं लगा पाएंगे। इस तरीके का इक्वेशन इस दफ़ा UPSC ने सेट किया है एलिमिनेशन हटाने के लिए, ताकि आपको एग्जैक्टली पता हो, आप एलिमिनेशन के थ्रू अपना जो आंसर है वो डिराइव ना कर पाएँ। खैर, इस तरीके के चैलेंजेस, कोई ना कोई चैलेंज UPSC हर साल देती ही है और उसके लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। UPSC सरप्राइजेस हमें आगे भी देती ही रहेगी। तो इस सवाल का जवाब है ए वन ओनली। देखिए, नंदराज जाट यात्रा जो है वो उत्तराखंड में ऑब्जर्व किया जाता है और गोंड्स वहाँ के नेटिव नहीं है, तो ये ऑब्वियसली इनका नहीं होगा। और वारी वरकारी महाराष्ट्र में ऑब्जर्व किया जाता है और जो संथाल्स हैं वो वहाँ का नेटिव ट्राइबल ग्रुप नहीं है, तो ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल संत तुकाराम शिला टेम्पल के बारे में है। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले लास्ट सेशन में मैंने एक मिस्टेक की थी, मैं उसके बारे में बता देता हूँ। आईआईएससी की जो रैंकिंग मैं आपको बता रहा था उसमें मैंने आपको वो रैंकिंग 31 बता दी थी, ये गलत है। आईआईएससी की जो रैंकिंग है वो 155 है, जो पिछले साल की तुलना में 31 रैंक इंप्रूव की है। So that was the mistake that I made in last session, और मैं इस मिस्टेक के लिए अपोलोजाइज भी कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं इसे करेक्ट भी कर रहा हूँ, तो जिसने भी इसे देखा है वो इसे करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए इस आर्टिकल पे बात करते हैं, that is Sant Tukaram Shila temple. अभी हाल ही में इसे जो पुणे डिस्ट्रिक्ट है वहाँ का जो एक टेम्पल टाउन है देहू, वहाँ पे एक संत तुकाराम शिला मंदिर इनॉग्रेट किया गया है। शिला मंदिर ये एक टेम्पल है जो डेडिकेटेड है एक स्लैब ऑफ स्टोन के लिए या शिला के लिए, तभी इसे शिला टेम्पल बोल भी रहे हैं। ये वो स्टोन है जिस पर संत तुकाराम ने तेरह दिन बिताए थे। ये तेरह दिन कैसे थे? जैसे वो कई सारी डिवोशनल पोएट्रीज लिखा करते थे जिन्हें अभ्यंग कहा जाता है। उनकी ऑथेंटिसिटी को क्वेश्चन किया गया कि क्या वो ओरिजिनल कॉम्पोजिशंस हैं। तो जब उन राइटिंग्स को चैलेंज किया गया तो इस बात को लेकर उन्होंने अपने पूरे वर्क को इंद्रायणी नदी में डुबो दिया और उसके बाद वो तेरह दिनों तक इसी शिला पे बैठे रहे। तेरह दिनों के बाद मिरेकुलसली ये जो टेक्स्ट थे ये वापस से रीअपियर हो गए अपनी ऑथेंटिसिटी को प्रूव करने के लिए। तो जो तेरह दिन उन्होंने इस शिला पे बिताए, उस वजह से इस शिला को बहुत ज़्यादा पवित्र माना जाता है वरकारी सेक्ट के लोगों के द्वारा, और वो इस प्लेस को विजिट करते हैं। यहाँ पर देखिए, संत तुकाराम महाराज ने तेरह दिन इसी शिला पे बिताए थे, इसीलिए वरकारी सेक्ट के लोग इसे प्लेस ऑफ पिलग्रिमेज के तौर पे देखते हैं। जो शिला है वो वर्तमान में देहू संस्थान टेम्पल प्रमाइस में है और यहीं से वारी जो सेक्ट है वो अपना स्टार्टिंग पॉइंट भी डिराइव करता है। वहाँ पर पंढरपुर में वो हर साल पिलग्रिम, पिलग्रिमेज के लिए आते हैं। जो संस्थान है उन्होंने सिल्वर कास्ट जो कवरिंग है, देखिए इसके ऊपर, इस शिला के ऊपर एक सिल्वर कास्टिंग की गई थी, सिल्वर से इसे कवर कर दिया गया था, लेकिन कुछ लोग इसे चुरा ले गए। बाद में ये इंद्रायणी नदी के किनारे वापस से पाया गया। तो संस्थान ने डिसाइड किया कि वो इस सिल्वर कास्ट कवरिंग के साथ साथ संत तुकाराम महाराज की इमेज भी लगाएंगे। वरकारी सेक्ट के बारे में बात करते हैं। संत तुकाराम और उनका काम, ये वरकारी सेक्ट के लिए सेंटर में होता है जो पूरे महाराष्ट्र में फैला हुआ है। उनके जो मैसेजेस थे कास्टलेस सोसाइटी के रिचुअल्स के डिनायल को लेकर, उसने एक सोशल मूवमेंट का रूप ले लिया जिसने बहुत सारे लोगों को प्रभावित किया। संत तुकाराम जी से ही वारी पिलग्रिमेज शुरू होता है। वारी पिलग्रिमेज के दौरान जो डिवोटीज़ होते हैं वो जो देहू का टेम्पल टाउन है और जो अलंदी है वहाँ पर जो पादुकाज होती हैं संत तुकाराम जी की, उसके साथ ट्रेवल करते हैं और ये जो पिलग्रिमेज है वो एकादशी के दिन कंप्लीट होता है। देखिए इस नेचर के प्रश्न पूछे जाते हैं। 2018 में प्रश्न पूछा गया था, not necessarily the same question but the nature of the question. आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चार स्टेटमेंट थे। पहला था कि ज़्यादातर जो त्यागराज कृतिज हैं या डिवोशनल सॉन्ग्स हैं वो भगवान श्री कृष्ण की प्रेज में हैं। दूसरा कि त्यागराज जी ने कई सारे नए सॉन्ग्स क्रिएट किए। तीसरा है कि अन्नमाचार्य और त्यागराज जी कंटेम्प्रेरीज थे। और चौथा है कि अन्नमाचार्य जी के जो, जी के जो कीर्तन हैं, डिवोशनल सॉन्ग्स हैं, वो लॉर्ड वेंकटेश्वर जी की प्रेज में हैं। आपको बताना था कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, कौन सा नहीं है। तो जो इसका सही आंसर था that was B, यानी कि टू एंड फोर, ये दोनों करेक्ट थे। कहने का मतलब ये है कि इस नेचर के प्रश्न आते हैं, तो अगर ऐसी कोई चीज़ न्यूज़ में आ रही है तो आपके लिए काम की हो जाती है।
हमारा next article Maya technique of maize fortification के बारे में है। अभी हाल ही में एक स्टडी आई है जिसमें ये पाया गया कि माया सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो मेज का फोर्टिफिकेशन करते थे। फोर्टिफिकेशन आज मॉडर्निटी में हम करते हैं, राइस का करते हैं और भी कई सारे ग्रेन्स का करते हैं, लेकिन ये फोर्टिफिकेशन की प्रक्रिया मायन सिविलाइजेशन में भी होती थी।
ये एक केमिकल प्रोसेस था। इस केमिकल प्रोसेस को नाम दिया गया था नेक्स्टामलाइजेशन। नेक्स्टामलाइजेशन की वजह से ही जो मेज है उसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था मायन सिविलाइजेशन में और आसपास के रीजन में भी। फर्दर ये भी देखा गया कि वो अपने घरों में इंडोर टॉयलेट्स भी बनाते थे, जहां पर वो जो लाइमस्टोन बेडरॉक होता था उसको डक करके पिट्स यानी कि गड्ढे बनाते थे। और ये जो काम है ये युकातन जो पेनिनसुला है मेसो अमेरिका का, वहां पे काफी प्रचलित था। यहाँ पे कुछ की टर्म्स आए हैं, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। मेसो अमेरिका एक हिस्टोरिकल रीजन था, या फिर आप कह सकते हो कल्चरल रीजन। एक तो होता है ज्योग्राफिकल रीजन, ये हिस्टोरिकल या फिर कल्चरल रीजन था जिसमें जो नॉर्थ अमेरिका है उसका सदर्न पार्ट था और सेंट्रल अमेरिका का एक हिस्सा था। तो नॉर्थ अमेरिका के सदर्न पार्ट में मैक्सिको आ जाता था, इसके अलावा कई सारे और देश थे जो मेसो अमेरिका रीजन में आते थे। सेंट्रल अमेरिका का एक बहुत बड़ा हिस्सा मेसो अमेरिका में आ जाता था। तो मेसो अमेरिका का जो ये पूरा रीजन था यहीं पर मायन सिविलाइजेशन डेवलप हुई थी। जो मायन सिविलाइजेशन थी वो शुरू होती है युकातन पेनिनसुला से। युकातन पेनिनसुला क्या है? देखिए ये मैक्सिको है, ये सेंट्रल अमेरिका है और यहाँ पर ये पेनिनसुला आपको दिख रहा है जो येलो कलर में भी है, जो तीन ओर से पानी से घिरा हुआ है, यही है युकातन पेनिनसुला। तो यहीं से जो मायन सिविलाइजेशन है उसकी शुरुआत होती है। इसके बाद ये मेसो अमेरिका के अन्य रीजन्स में भी फैल जाता है। तो ये जो पेनिनसुला है ये युकातन पेनिनसुला है, ये जो पूरा एरिया है ये मेसो अमेरिकन रीजन है और यहीं पर मायन सिविलाइजेशन शुरू होती है। माया सिविलाइजेशन वर्तमान के कई सारे देशों में फैली हुई थी। अगर आप वर्तमान के लोकेशन में देखेंगे, जैसे कि ये मैक्सिको में थी, इसके अलावा बेलीज, गुआटेमाला, होंडुरास और कुछ हिस्सा इसका एल सल्वाडोर तक भी गया हुआ था। तो ये वर्तमान के देश हैं जहां तक मायन सिविलाइजेशन फैली हुई थी और यही लोग निक्स्टामलाइजेशन की तकनीक का इस्तेमाल करते थे जो मेज है उसके फोर्टिफिकेशन के लिए। Mayan civilisation Meso American civilisation थी, युकातन पेनिनसुला से शुरू होती है, ये मैं आपको बता चुका हूं। ये southern Mexico, Guatemala, Belize, western portion जो होंडुरास और एल सल्वाडोर का है वहां तक फैला हुआ था। लोकेशंस आप मैप में भी देख पा रहे हैं। इसके अलावा देखिए जो सिविलाइजेशन है इसे मॉन्यूमेंटल आर्किटेक्चर्स के लिए जाना जाता है। बहुत खूबसूरत आर्किटेक्चर्स उन्होंने बनाए। फर्दर मैथमेटिक्स और एस्ट्रोनॉमी इनकी बहुत ज़्यादा डेवलप थी। ये जो सिविलाइजेशन है ये 600 से 800 एडी के बीच में बहुत ज़्यादा फ्लरिश हुई। फर्दर 800 से 950 एडी के बीच में इन 150 सालों में इसका डिमाइज शुरू हुआ। ये सिविलाइजेशन जो शहरों में थी, लोगों ने शहरों को छोड़ना शुरू कर दिया। अभी भी कई तरीके की थियरीज आती हैं कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। धीमे धीमे ये क्लासिक माया सिविलाइजेशन कोलैप्स कर गई। बात करते हैं नेक्स्टामलाइजेशन टेक्निक के बारे में जो मायाज इस्तेमाल करते थे। नेक्स्टामलाइजेशन एक ऐसी तकनीक है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से वो मेज का फोर्टिफिकेशन करते थे। इसमें होता क्या था कि मेज यानी कि मक्के के जो दाने होते हैं उन्हें पहले भिगोया जाता था और उसके बाद उन्हें उबाल दिया जाता था। उबालने के बाद उन्हें एक अल्कलाइन सोल्यूशन में डुबोया जाता था, जिसके बाद वो ज़्यादा प्लेटेबल यानी कि स्वादिष्ट हो जाता था, न्यूट्रिशियस हो जाता था और नॉन टॉक्सिक हो जाता था। अक्सर इसमें देखिए कुछ कई तरीके के फंगस आ जाते हैं जो मेज को खराब कर देते हैं, तो इससे नुकसान होता है। देखिए जो नेक्स्टामलाइजेशन है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, दैट इज नेक्स्टली। जो नेक्स्टली है इसका मतलब होता है ऐश यानी कि राख, और इसके अलावा है तामली, तामली का मतलब होता है गुथा हुआ आटा, ठीक है। तो एक्चुअली में इसे सोक कर लेने के बाद और कुक कर लेने के बाद फिर गूंथ के नए ग्रेन्स तैयार कर लिए जाते थे। तो निक्स्टमलाइजेशन की जो तकनीक है, इससे जो ग्रेन्स होते थे वो ज़्यादा न्यूट्रिशियस हो जाते थे। जो मेज है वो प्राइमरी क्रॉप हुआ करती थी अमेरिकाज में, इसे कल्टीवेट किया जाता था, बहुत लंबे समय से कल्टीवेट किया जा रहा है, लेकिन निक्स्टमलाइजेशन की वजह से ही ये काफ़ी रीजन में फैल जाती है। इसमें जो मेज है, देखिए जो प्रोसेस होता था इसमें अमीनो एसिड, कैल्शियम और विटामिन बी टू से इनरिच कर दिया जाता था इस पूरे मेज को, जिससे ह्यूमन बॉडी, जो ह्यूमन बॉडी की जो नीड होती है वो पूरी हो जाती थी। सर्टेन जो माइकोटॉक्सिन्स होते हैं जो फंगी से आ जाते हैं वो भी इससे निकल जाते थे, तो हेल्दी हो जाता था पूरा जो मेज है। फर्दर अगर ये ट्रीटमेंट ना किया जाता निक्स्टमलाइजेशन का, तो उस समय के लोगों में कई तरह की बीमारियां हो सकती थी, जैसे कि पेलाग्रा जो B two, vitamin B two की डेफिशिएंसी से होता है, कैल्शियम डेफिशिएंसी या माइकोटॉक्सिन पॉइजनिंग, ये प्रॉब्लम हो सकती थी। लेकिन ये जो फोर्टिफिकेशन था निक्स्टमलाइजेशन का, ये इन सब चीज़ों से बचा लेता था। तो ये आपने समझ लिया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल लॉर्ड बुद्धा के होली रिलिक्स के बारे में है। चार होली रिलिक्स यानी कि उनके चार अवशेषों को अभी ग्यारह दिनों के एक्सपोजिशंस में लेकर जाया गया मंगोलिया में। मंगोलियन बुद्ध पूर्णिमा सेलिब्रेशन जो हो रहा है उसी दौरान प्रदर्शनी में इसे रखा जाएगा। ये जो पवित्र अवशेष हैं इन्हें बैत्सगान जो टेम्पल है गैंडन मोनेस्ट्री का मंगोलिया में, उसके प्रेमाइस में वहीं पर शोकेस किया जाएगा। लोग देख पाएंगे, दर्शन कर पाएंगे। भगवान बुद्धा के ये जो पवित्र अवशेष हैं ये भारत में नेशनल म्यूजियम में रखे गए हैं। इन रेलिक्स को कपिल वस्तु रेलिक्स भी कहा जाता है, क्योंकि बिहार में फॉर द फर्स्ट टाइम इन्हें 1898 में खोजा गया। ऐसा माना जाता है कि जो एंशिएंट सिटी रही कपिल वस्तु, वहीं पर भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था और वहीं पर उनका बचपन भी बीता था। कपिल वस्तु के शाक्य क्लैन से वो बिलोंग करते थे। अस्सी वर्ष की आयु में उन्होंने उत्तर प्रदेश के कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट में सेल्वेशन प्राप्त किया। कुशीनगर के जो मल्ल क्लैन के लोग थे उन्होंने उनकी बॉडी को क्रीमेट किया एक सेरेमनी के साथ, जैसे एक यूनिवर्सल किंग की सेरेमनी होनी चाहिए। फ्यूनरल पायर से जो चिता थी उससे रिलिक्स को कलेक्ट किया गया और उन्हें आठ हिस्सों में बांट दिया गया और उन आठ हिस्सों को आठ महानगर के आठ क्लैंस में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, जैसे मगध के अजातशत्रुस को, वैशाली के लिच्छवीस को, कपिल वस्तु के साक्यास को, कुशीनगर के मल्लास को, अलाकाप्पा के, अ, अलाकप्पा के बुलिस को, पावा के मल्ल को, रामग्राम के कोलियास को और वेथाडिपा के ब्राह्मणास को।
यहां पर ये जो रेलिक्स डिवाइड किए गए, इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव ये था कि सभी क्लैंस वहां पर एक पवित्र स्तूप बनाएं उनके रेलिक्स के ऊपर, और ये आठ स्तूप बनाए भी गए। इन स्तूप को बॉडली रेलिक्स ऑफ बुद्धा या शरीरिका स्तूप कहा जाता है, जो उनके शरीर के अवशेषों पे बनाए गए हैं, इसलिए काफी ज्यादा पवित्र माने जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि अशोक ने, जिनका समय 272 से 232 बीसी रहा, उन्होंने इन आठ में से सात स्तूपाज में से इन रेलिक्स को निकाल लिया और उन्हें 84,000 स्तूपाज में प्रतिष्ठापित कर दिया गया। उनका बेसिक ऑब्जेक्टिव ये था कि वो बुद्धिज्म को और प्रचारित करें और प्रसारित करें और जो स्तूप का कल्चर है उसे बढ़ाया जाए। स्तूप का महत्व तब ज्यादा होगा जब उसके पास बुद्ध के अवशेष होंगे। तो इन बुद्ध के अवशेषों को निकाल के चौरासी हजार स्तूपों में बांट दिए गए। हालांकि इसके बहुत अच्छे ऐतिहासिक साक्ष्य नहीं है। कपिलवस्तु एंशिएंट सिटी हुआ करती थी इंडियन सबकॉन्टिनेंट में, जहां पे शाक्य क्लैन का शासन हुआ करता था। बुद्धिस्ट टेक्स्ट पाली कैनन, जो कि थेरवाद बुद्धिस्ट ट्रेडिशन का एक टेक्स्ट है, उसमें ऐसा बताया गया है कि जो कपिलवस्तु थी वो गौतम बुद्ध भगवान जो थे उनका चाइल्डहुड होम था और ये साक्यास की कैपिटल भी हुआ करती थी। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, कुछ बुद्धिस्ट रॉक कट केव्स को चैत्य कहा जाता है, कुछ को विहारा, दोनों में अंतर क्या है? सही जवाब बी है। चैत्य वो जगह होती है जहां पे लोग पूजा करते हैं और विहार वो जगह है जहां पर बुद्धिस्ट मॉन्क्स रहा करते थे। हमारा next article ancient rock painting के बारे में है, जिसे हाल ही में तमिलनाडु के इरोड डिस्ट्रिक्ट के बारगूर हिल्स में खोजा गया। यहाँ पे एक 30 फीट ऊंची और 250 फीट लेंथ की रॉक पे हमें रेड ऑक्री और व्हाइट कलर की पेंटिंग्स मिली हैं। इसमें है हंटिंग सीन्स, हंटिंग सीन जहां पे ह्यूमंस जो डियर यानी कि हिरन के हर्ट्स हैं उनका शिकार कर रहे हैं। अलग-अलग साइज के जो हिरन हैं वो भी देखे गए हैं। एक एंथ्रोपोमोग्राफिक पेंटिंग मिली है, मतलब इंसान के साइज की एक पेंटिंग मिली है जो 4 फीट ऊंची है, जो मदर गॉडेस जो एक मेगालिथिक स्ट्रक्चर है उससे मिलती जुलती है। दो हिरन और कुछ एनिमल्स भी उनके नीचे देखे गए हैं लेग के पास में। ये डिपिक्ट करता है कि लोग जो फिगर है उससे ब्लेसिंग के लिए जाते हैं, हंटिंग रिसोर्सेज के लिए। एलिफेंट, टाइगर और डियर पेंटिंग में अवेलेबल हैं। क्रीसेंट से ऑब्जेक्ट पर एक मैन को खड़ी हुई पोजीशन में भी पेंट किया गया है। जो बॉटम लेयर है वहां पे रेशियल कॉन्फ्लिक्ट को भी दिखाया गया है लोगों के बीच में, जहां पे 3 लोग 10 लोगों के अगेंस्ट में खड़े हैं। तो ये तो पेंटिंग का डिस्क्रिप्शन है। देखिए पेंटिंग में दो हज़ार तेरह में एक प्रश्न पूछा गया है कि इंडियन रॉक कट आर्किटेक्चर जो है उसके संबंध में 3 स्टेटमेंट है। बादामी जो केव्स हैं वो oldest surviving rock cut caves हैं। दूसरा है बराबर रॉक कट केव्स ओरिजिनली आजीवक्स के लिए बनाई गई एम्परर चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। और तीसरा एलोरा की जो केव्स हैं वो डिफरेंट फेथ के लिए हैं।
यहाँ पे देखिए पहला स्टेटमेंट गलत है because oldest surviving rock cut caves Barabar caves ही हैं, और जो बराबर रॉक कट केव्स हैं इसे अशोक और उनके बेटे दशरथ के समय में बनाया गया था, तो चंद्रगुप्त मौर्य का टाइम भी गलत हो जाएगा। ये तो सही है। देखिए क्वेश्चन कैसे बनाया एग्जामिनर ने, उन्होंने बादामी बराबर केव का डिस्क्रिप्शन लिया होगा और पहला स्टेटमेंट बनाया होगा कि Barabar cave oldest surviving rock cut caves हैं, फिर बराबर को हटा के बादामी डाल दिया और ये कुछ स्टेटमेंट गलत कर दिया। फिर बराबर रॉक कट केव्स का यहाँ दूसरा स्टेटमेंट उठाया, वहां पे ये होगा कि इसे एम्परर अशोक ने बनाया था, तो उन्हें हटा के चंद्रगुप्त मौर्य डाल दिया। इस तरीके से उन्होंने दोनों स्टेटमेंट गलत किए और फिर एक तीसरा स्टेटमेंट अलग से एलोरा केव्स का डाल दिया जो सही डाल दिया। तो स्टेटमेंट फ्रेम करने का तरीका देखिए कि एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन फ्रेम करता है। जब आप ये समझ जाएंगे तो क्वेश्चन को सॉल्व करना काफी आसान हो जाता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ज्योतिर्गमय के बारे में है। ज्योतिर्गमय का मतलब होता है लाइट की ओर, यानी कि रोशनी की ओर, प्रकाश की ओर जाना। यूनियन मिनिस्टर ऑफ कल्चर ने अभी हाल ही में ज्योतिर्गमय इनॉग्रेट किया अनसंग परफॉर्मेंस के लिए। कई सारे रेयर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ना तो हम इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जानते हैं और ना ही उन्हें बजाने वाले लोगों के बारे में जिनके पास बहुत सारा टैलेंट होता है। इस फेस्टिवल के माध्यम से उन्हें शोकेस किया जाएगा, उन्हें लोगों के सामने लाया जाएगा, उन तक पहुंचाया जाएगा। इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है संगीत नाटक अकादमी के द्वारा, जहां पे रेयर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स और उन्हें प्ले करने वाले जो भी परफॉर्मर्स हैं वो अपने टैलेंट को शोकेस कर पाएंगे। इसमें स्ट्रीट परफॉर्मेंस, ट्रेन एंटरटेनर्स और टेम्पल परफॉर्मेंस भी शामिल रहेंगे। ये लोगों को सेंसिटाइज करेगा कि लोग ऐसे रेयर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जानें और ऐसे लोगों के टैलेंट को भी देख पाएं जो अक्सर लाइमलाइट में नहीं आते हैं। संगीत नाटक अकादमी नेशनल एकेडमी है म्यूजिक, डांस और ड्रामा के लिए। इसे उन्नीस सौ बावन में एक रेजोल्यूशन के माध्यम से बनाया गया था और इसके पहले चेयरपर्सन रहे थे डॉक्टर पी वी राजमन्नार। ये ऑटोनॉमस बॉडी है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत काम करती है। इन्होंने कई सारे इंस्टीट्यूशन और प्रोजेक्ट्स को डेवलप किया है, जैसे national school of drama New Delhi में 1959 में स्टैब्लिश किया गया, जवाहरलाल नेहरू मणिपुर डांस एकेडमी इम्फाल में 1954, कथक केंद्र न्यू दिल्ली में 1964 और कई सारे प्रोजेक्ट्स भी इन्होंने रन किए हैं, जैसे national project of support to Kutiyattam जो कि संस्कृत थिएटर है केरला का, Chhau dance of eastern India, Sattriya tradition of Assam. तो ये तो कंट्रीब्यूशन रहा इनका। देखिए प्रश्न आया था 2009 में, पहला स्टेटमेंट था national school of drama Sangeet Natak Akademi ने 1959 में स्टैब्लिश किया और संगीत नाटक अकादमी का हाईएस्ट, यहाँ पे देखिए साहित्य अकादमी के द्वारा दिया जाने वाला हाईएस्ट ऑनर है कि वो किसी को अपने फेलो के रूप में इलेक्ट कर लेते हैं। दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हैं। चलते हैं आगे।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बाबा बंदा बहादुर सिंह के जी के बारे में है या बंदा सिंह बहादुर जी के बारे में है। नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी ने अभी हाल ही में उनके शहीदी दिवस को ऑब्जर्व किया रेड फोर्ट पे न्यू दिल्ली में। बाबा बंदा सिंह बहादुर जी एक बहुत ही ग्रेट सिख वॉरियर थे। वो खालसा आर्मी के कमांडर थे जिन्होंने मुगल्स के साथ कई सारी लड़ाइयां लड़ी और उन्हें हराकर नॉर्थ इंडिया का एक बड़ा हिस्सा उनसे लिबरेट भी करवाया।
पंजाब में उन्होंने खालसा रूल को स्टैब्लिश किया। जो एरिया खालसा रूल में आया, बाबा बंदा सिंह बहादुर जी ने उस एरिया में जमींदारी सिस्टम को खत्म किया और जो टिलर्स थे, जो जमीन की जुताई करते थे, शेयरिंग पे खेती करते थे, उनको प्रॉपर्टी राइट्स दिए गए। उन्होंने नानक शाही कॉइन्स को भी इंट्रोड्यूस किया। मुगल रूलर, रूल जो रूलर था फर्रुखसियर, उसके दौरान उन्हें कैप्चर किया गया और उनकी जो शहीदी है वो मेहरौली में हुई। वहां पर उनकी मेमोरी में आपको एक मॉन्यूमेंट भी मिल जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नादप्रभु केम्पेगौड़ा जी के बारे में है। 108 फीट की ब्रोंज स्टैचू को नादप्रभु केम्पेगौड़ा जी के लिए अनवेल किया जाएगा जल्दी, जो कैंपेन गौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है किया बेंगलुरु में, वहां पे। कैंपेगौड़ा जी सिक्सटीन सेंचुरी के एक चीफ्टन हुआ करते थे, चीफ हुआ करते थे विजयनगर एम्पायर के। उन्होंने अपना जो रेन है, शासन है, वो तो अपने एंसेस्ट्रल लैंड से ही शुरू किया था, that was Yelahanka. बाद में उन्होंने बेंगलुरु को एक फोर्ट सिटी के तौर पे अपनी कैपिटल के रूप में डेवलप किया। तो जो मॉडर्न बेंगलुरु है, इसको डेवलप किए जाने का जो श्रेय है वो केम्पेगौड़ा जी को ही जाता है। फाउंडर ऑफ बेंगलुरु कहा जाता है इनको। एक नई सिटी का इनका आइडिया था, जब प्राइम मिनिस्टर के साथ वहाँ पे शिकार पे गए थे कि यहाँ पे एक नया शहर बनाते हैं, तो उन्होंने शहर कहाँ से कहाँ तक होगा उसके लिए चार मीनारें खड़ी कर दी और उसके बाद एकदम प्लान तरीके से बेंगलुरु को डेवलप किया गया, जहाँ पर बड़ी और चौड़ी सड़कें बनाई गई और उनसे जुड़ती हुई छोटी सड़कों को भी डेवलप किया गया। तो इस तरीके से जो बेंगलुरु था उसको तैयार किया गया। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने वहाँ पे एक हज़ार लेक्स को भी खुदवाया ताकि ड्रिंकिंग और एग्रीकल्चर नीड को पूरा किया जा सके बेंगलुरु सिटी के लिए। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो कुछ गिफ्ट्स के बारे में है जो हमारे पीएम ने जी सेवन लीडर्स को दिए। हल्का सा जानते रहिए, कुछ नई चीजें आपको जानने को मिल जाएंगी। जैसे कि गुलाबी मीनाकारी यूएस प्रेसिडेंट को दी गई। ये जीआई टैग्ड आर्ट फॉर्म है, वाराणसी उत्तर प्रदेश में बनाया जाता है। इसमें होता क्या है कि सिल्वर का आप एक प्लेट बना लो, ठीक है, आप उसमें आप पहले कार्विंग कर लो, कुछ डिजाइन्स इनग्रेव करके बना लो, और उसके बाद उसमें कुछ मेटल्स होते हैं, उन मेटल्स का घोल बना के उसमें उनको भरा जाता है, जिससे वो कलरफुल डिजाइन में कन्वर्ट हो जाते हैं। और इस पूरी प्रक्रिया को मीनाकारी कहा जाता है। मीनाकारी के लिए बहुत स्पेशलाइजेशन रिक्वायर्ड होता है कि कलर्स बिल्कुल सही तरीके से फिल किए जाएं और उनमें वेरिएशंस ना हो और जो डिजाइन है उसको सही तरीके से मीट किया जाए। एक मीनाकारी डिजाइन बनाने में दस दिन से एक महीने तक का समय लग सकता है, तो काफी स्पेसिफिक स्किल चाहिए होती है मीनाकारी के लिए। गुलाबी मीनाकारी में गुलाबी मेटल्स के जो भी कलर्स हैं उनको फिल किया जाता है, गुलाबी जो पत्थर होते हैं उनके कलर्स को फिल कर दिया जाता है। तो यहाँ पर ये गिफ्ट किया गया है यूएस प्रेसिडेंट को। दूसरा है ब्लैक पॉटरी, जापान के पीएम को दी गई है, इसे उत्तर प्रदेश के निजामाबाद में बनाया जाता है। ब्लैक कलर को प्राप्त करने के लिए एक स्पेसिफिक टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ऑक्सीजन की अनअवेलेबिलिटी में, मतलब ऑक्सीजन की अब्सेंस में बहुत ही हाई हीट पे ओवन में इन बर्तनों को बेक किया जाता है, पकाया जाता है, जिसके बाद इनको बहुत ही स्पेसिफिक ब्लैक कलर मिल जाता है, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं ये। तीसरा है मेटल मरोदी कार्विंग मटका में, जो जर्मन चांसलर को दिया गया। ये nickel coated hand engraved brass vessels होते हैं, हाथ से इनग्रेव करके इनमें डिजाइन को तैयार किया तैयार किया जाता है। मुरादाबाद में इनको बनाया जाता है। मुरादाबाद को पीतल नगरी भी कहा जाता है, ब्रास सिटी कहा जाता है उत्तर प्रदेश का। Marble inlay table top to Italy PM, Italy के पीएम को मार्बल इनले दिया गया।
पित्रादुरा जो डिजाइन्स होती हैं उन्हीं से इनको डेवलप किया गया है। एक ओपस सेक्टाइल होता है, पित्रादुरा का ही एक रूप है जो एंशिएंट और मिडवल रोमन वर्ल्ड में बहुत ज्यादा पॉपुलर हुआ करता था, उसी को कॉपी करके यहाँ पे इस पूरे मार्बल इनले को बनाया गया। इसमें जो मार्बल होता है उसमें उसको पहले एक डिजाइन तैयार कर ली जाती है, रफ डिजाइन, और रफ डिजाइन के बाद फिर उसी डिजाइन के बेसिस पे उसको इनग्रेव करते हैं, और इनग्रेव करने के बाद फिर उसमें दूसरे जो मेटल का या कोई पैटर्न जो पहले से तैयार किया गया होता है उसमें फीड कर दिया जाता है, तो एक डिजाइन तैयार हो जाती है। तो इस तरीके की डिजाइन बना के फिर इटली के पीएम को दी गई। डोकरा आर्ट रामायण थीम पे, ये नॉन फेरस मेटल से बनाया जाता है, कास्टिंग आर्ट है, लॉस्ट वैक्स टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। लॉस्ट वैक्स टेक्निक में कोई भी जो आकृति है वो बना ली जाती है वैक्स से, यानी कि मोम से, उसके ऊपर कोई एक स्ट्रक्चर बना दिया जाएगा, मिट्टी का कोई स्ट्रक्चर हो सकता है, उसके बाद गर्म करके वैक्स को निकाल दिया जाएगा और उसके बाद जो मेटल है उसमें फिल कर दिया जाएगा, तो जो मोम का स्ट्रक्चर है वो सॉलिड फॉर्म में निकल के आ जाएगा। भारत में लॉस्ट वैक्स टेक्निक का इस्तेमाल पिछले 4000 सालों से होता रहा है। Nandi themed Dokra art Argentina के प्रेसिडेंट को दिया गया। ये छत्तीसगढ़ का एक आर्ट पीस है। हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से जो नंदी हैं उन्हें मेडिटेटिव बुल के रूप में कंसिडर किया जाता है कि वो लॉर्ड शिवा के व्हीकल होते हैं। यहां पर देखिए लैकरवेयर राम दरबार इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट को दिया गया। लैकरवेयर में बेसिकली होता क्या है कि लकड़ी का कोई स्ट्रक्चर बना लेते हैं, बम्बू का कोई स्ट्रक्चर बना लेते हैं, बेसिकली लकड़ी का, और उसके बाद उसके ऊपर एक विशेष प्रकार का पेड़ होता है, उरुसी का पेड़। उरुसी के पेड़ का जो रस होता है, सैप होता है, उसको निकालते हैं और उसमें कुछ कलर्स मिक्स करते हैं और कलर्स मिक्स करके उसकी पेंटिंग कर दी जाती है। वो जो उसका सैप होता है वो उसको प्लास्टिक की तरह मजबूत बना देता है। तो काफी स्पेसिफिक तरीका है लैकरवेयर बनाने का। काफी लंबे समय से लैकरवेयर जापान चाइना में बनाया जाता रहा है। तो ये आर्ट फॉर्म उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इसके रूट्स हैं भारत में, तो ये बना के अभी दिया गया है इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट को। ये तो समझ में आ गया। हैंड पेंटेड टी सेट दिया गया है British prime minister Boris Johnson को, जो यूपी के बुलंदशहर में डेवलप किया गया। और इत्तर बॉटल दी गई है packed with custom made zardozi box, zardozi design के साथ बॉक्स तैयार करके जो कन्नौज यूपी में बनाया गया, ये इमैनुअल मैक्रोन को दिया गया जो फ्रेंच प्रेसिडेंट है उन्हें। आइए।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है रिगार्डिंग छत्रपति शाहू महाराज। तो एक्चुअल में ना देखो ये न्यूज़ में थे क्योंकि अभी डेथ सेंचुरी थी इनकी, ठीक है ना, तो स्टेट ऑफ महाराष्ट्र में ये चीज़ इसको ऑब्जर्व किया गया। तो इसके रिगार्डिंग ना, क्योंकि जब किसी फेमस पर्सनैलिटी की इस तरह से बर्थ होता है, बर्थ सेंचुरी होती है या डेथ सेंचुरी होती है, ये कुछ और चीज़ें इनके रिगार्डिंग न्यूज़ में आती है, तो कहीं ना कहीं हमें उनके रिगार्डिंग पढ़ना ज़रूरी हो जाता है। तो थोड़ा सा ना शाहू महाराज जी के बारे में जान लेते हैं। देखो इनका जन्म जो था वो कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था अराउंड 1874 में, ठीक है। और ये जो डिसेंडेंट थे हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज जी के, ठीक है ना, उनके डिसेंडेंट्स माने जाते हैं, ठीक है, जो कि आप जानते हो सब, सभी ने शिवाजी के बारे में तो डेफिनेटली पढ़ा ही होता है मॉडर्न हिस्ट्री में। तो वो मॉडर्न मराठा अंपायर के एक तरह से फाउंडर भी थे, ठीक है ना। और जो शाहू महाराज थे ना, इनका ओरिजिनल नाम यशवंत राव घाटगे था, ठीक है। और ये रूलर ऑफ कोल्हापुर बने 1894 में, और इनको पहले इससे पहले भोसले डायनेस्टी में अडॉप्ट किया गया था।
अब इनके रिगार्डिंग ना एक कंट्रोवर्सी काफ़ी न्यूज़ में थी, मतलब न्यूज़ में क्या वैसे मतलब फेमस है, आपको ज़्यादा कंट्रोवर्सी में नहीं जाना। उस कंट्रोवर्सी का नाम क्या है, विदोक्टा कंट्रोवर्सी। देखो एक्चुअल में ना इनका पर्टिकुलर कि ये कौन सी कास्ट को बिलोंग करते हैं उसके बेसिस पे ना ये कंट्रोवर्सी थी। एक्चुअल में होता क्या है कि मतलब ऐसा बोला जाता है कि कुछ ऐसे रिचुअल्स होते हैं या ऐसे कुछ राइट्स होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य कर सकते हैं और वो शूद्र जो होते हैं वो नहीं परफॉर्म कर सकते। तो इनका जो एक तरह से पंडित था, जो इनका प्रीस्ट था, उसने क्या बोला कि क्योंकि ये शूद्र हैं तो इस वजह से जो विदोक्टा वाले जो राइट्स हैं वो शाहू महाराज परफॉर्म नहीं कर सकते। इस वजह से क्या इशू हुआ कि क्या ये जो पर्टिकुलर राइट है ये कर सकते हैं, क्या ये रिचुअल्स इनके द्वारा किए जा सकते हैं, नहीं किए जा सकते, उसी को बोल देते हैं विदोक्टा कंट्रोवर्सी। एंड इसको हम एक तरह से ब्राह्मण वर्सेस नॉन ब्राह्मण फाइट के बारे में भी देख सकते हैं। देखो बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में ध्यान नहीं देना, हम UPSC के एस्पिरेंट्स हैं तो कंट्रोवर्सीज में हमें इंपॉर्टेंट क्या होता है उसके पीछे की जो हमारी जो स्टैटिक नॉलेज होती है उसको जानना ज़रूरी होता है। तब हमने समझ लिया कि विदोक्टा कंट्रोवर्सी क्या थी। तो अगर बहुत ही इसके रिगार्डिंग बनेगा तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, वो चीज़ हम अपने पेपर के रिगार्डिंग हम पढ़ चुके हैं। उसके साथ ही देखो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के बारे में साथ भी इनका एसोसिएशन था, ठीक है ना। तो जब आप जानते हो कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने अपनी जो स्टडी थी उनको कंप्लीट कर किया था, तो उसके रिगार्डिंग डिफरेंट फाइनेंशियल सपोर्ट इनको प्रोवाइड करी गई थी बाय छत्रपति शाहू महाराज जी, ठीक है ना। तो साथ ही साथ देखो कॉन्फ्रेंस भी थी और साथ ही साथ जो अंबेडकर जी का जो न्यूज़पेपर था ना मूक नायक, ठीक है, लीडर ऑफ द डम्ब, तो ये जो पर्टिकुलर न्यूज़पेपर था इसको भी फाइनेंस किया गया था शाहू महाराज जी के द्वारा। तो ये चीज़ भी आप नोट कीजिए कि मूक नायक जो पेपर था वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से रिलेट करता है। इसके साथ ही देखो एजुकेशन की फील्ड में भी इन्होंने काफ़ी मेजर स्टेप्स लिए, स्पेशली जो पुअर बच्चे थे बट कहीं ना कहीं मतलब मेरिटोरियस बच्चे जो बैकवर्ड कास्ट से आते थे उनके लिए अलग अलग तरह की स्कॉलरशिप लेके आई गई। साथ ही साथ प्राइमरी एजुकेशन को फ्री किया गया पूरी स्टेट में ही, वैदिक स्कूल्स को किया गया, संस्कृत एजुकेशन को प्रमोशन की गई। डिफरेंट कास्ट के ना मतलब एक तरह से इक्वालिटी में काफ़ी मानते थे, तो इस वजह से ये जो अन अनटचेबिलिटी था इसके अगेंस्ट इन्होंने काम किया। सभी लोगों के, सभी धर्मों के लोगों को आगे ला, लाने की कोशिश करी। डिफरेंट डिफरेंट कास्ट के बैकवर्ड क्लासेस के लोग थे उनको ऊपर लाने की बात करी गई, उनको शिक्षा में उनको आगे बढ़ने के अवसर दिए गए। तो ये सारे के सारे डिफरेंट डिफरेंट रिफॉर्म्स इनके द्वारा परफॉर्म किए गए। उसके साथ ही विडो मैरिज को लीगलाइज किया गया 1917 में कानपुर में, ठीक है, इंटरकास्ट मैरिज हो गया। उसके साथ ही वुमेन के स्टेटस को भी इंप्रूव करने के लिए इन्होंने prevention of cruelty for against women का एक्ट पास किया, ठीक है, अनटचेबिलिटी के रिगार्डिंग काम किया। और आप जानते हो ज्योतिबा फूले हो गया, ठीक है, सावित्रीबाई फूले जी का कॉन्ट्रीब्यूशन, और इस वजह से इन्होंने कहीं ना कहीं इनके काम से इंस्पायर होकर ही सत्य शोधक समाज जो इनके द्वारा ज्योतिबा फूले के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था उसको पैटर्नाइज किया। लेटर पार्ट में आर्य समाज की तरफ भी ये मूव करे। और आप देखो जानते हो ना ये रिजर्वेशन का कॉन्सेप्ट हो गया या पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन जिसको बोलते हैं, कहीं ना कहीं इसकी शुरुआत मानी जाती है कि वो शाहू महाराज जी के द्वारा ही करी गई थी। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपनी जब स्टेट सर्विसेज थी ना उसके अंदर 50% पोस्ट रिजर्व कर दी थी फॉर बैकवर्ड क्लासेस। बाद में ही ये जाके क्या बना, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन कह लो, रिजर्वेशन कह लो, अफर्मेटिव एक्शन कह लो, ये सारी चीज़ों की बिगिनिंग कहीं ना कहीं यहीं से ही मानी जाती है। कुछ पॉलिटिकल रिफॉर्म्स भी इन्होंने किए, ठीक है ना, उसके कि सभी का पॉलिटिक्स में बराबर का पार्टिसिपेशन होना चाहिए, वन वोट वैल्यू होनी चाहिए। उसके साथ ही कुछ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी यहाँ पे इन्होंने डिफरेंट आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे हो कि इनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस एजुकेशन की फील्ड में भी है, उसके साथ ही सोशल रिफॉर्म्स में भी हैं, कुछ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी इन्होंने किए हैं, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स भी हैं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के साथ भी इन्होंने काफ़ी उनकी हेल्प करी। तो कहीं ना कहीं ये जो डिफरेंट डिफरेंट इनके काम हैं तो काफ़ी ज़्यादा हैं, तो काफ़ी पॉसिबिलिटी बन सकती है कि कंसिडरिंग इनकी हंड्रेड डेथ एनिवर्सरी थी तो उस वजह से इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन कहीं ना कहीं हमारे यहाँ UPSC में डेफिनेटली पूछा जा सकता है। उसके साथ ही जो राधा नगरी डैम था जो 1907 में इनिशिएट हुआ था, ये पर्टिकुलर डैम भी इनके द्वारा ही इनिशिएट किया गया। एंड लास्टली जो बाल गंगाधर तिलक थे, तो तिलक जी के सजेशन पर ही शिवाजी क्लब को फाउंड किया गया था, तो इन्होंने उसको फाउंड करने में हेल्प करी। एंड कॉरस्पॉन्डिंगली जो डिफरेंट डिफरेंट ना रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करी जाई जाती थी इस शिवाजी क्लब के द्वारा, तो वहाँ पर इन्होंने हेल्प करी। तो काफ़ी मल्टीफेसेटेड अपना इनके कंट्रीब्यूशन को देख सकते हो पॉलिटिकल फील्ड में भी और रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को सपोर्ट के भी, एजुकेशन के भी, so on and so forth. तो I hope आपको छत्रपति शाहू महाराज जी का क्या कंट्रीब्यूशन था वो चीज़ भी समझ आ गई होगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है रिगार्डिंग काबा। काबा क्या है? Central advisory board on archaeology. तो देखो न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि बहुत ही रिसेंटली इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया था और इसके देखो फंक्शंस भी आप समझ सकते हो। पहली बात तो ये कि ये एक एडवाइजरी बोर्ड है, ठीक है ना, तो ये कोई चीज़ इंप्लीमेंट करने की मतलब ऐसा नहीं है कि इसकी बाइंडिंग रिकमेंडेशंस हैं, एक तरह का ये एडवाइजरी बोर्ड है। और किसको एडवाइस कर रहा है? ये एडवाइस कर रहा है हमारे सेंटर को, जैसे कि कि किस तरह से आर्कियोलॉजी की फील्ड को कैसे हम उसको ना फर्दर प्रमोट कर सकते हैं, किस तरह से नए नए लोगों को हम ट्रेनिंग दे सकते हैं, और साथ ही साथ जो हमारी मेन बॉडी है that is archaeological survey of India, ASI जो हमारी बॉडी है, उसको किस तरह से जो हमारी इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में अलग अलग बच्चों को अलग अलग शिक्षा दी जा रही है उसके साथ कैसे कोलैबोरेट किया जाए, इनके बीच में कैसे प्रॉपर कॉन्टैक्ट को लेके आया जा पाए, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ कैसे लिंक किया जा पाए, उसके थ्रू आर्कियोलॉजी की फील्ड को कैसे डेवलप करना है, यहाँ पे इसकी चर्चा हो जा रही है, ठीक है ना। तो काबा उस पर्पस के लिए बनाया गया है और यहाँ पर आप देख भी सकते हो, ठीक है ना, हमारे पास स्टेट गवर्नमेंट्स के भी अलग अलग नॉमिनीज यहाँ पे देखने को मिलेंगे। उसी के साथ ही कल्चर मिनिस्ट्री जो है वहाँ से रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे, हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव आएंगे, उसके साथ ही जो इसके चेयरमैन होंगे that is minister of culture. तो जो हमारे कल्चर मिनिस्टर हेड है वो इस particular central advisory board on archaeology जो काबा है उसके चेयरमैन होंगे, और कल्चर मिनिस्ट्री के members, archaeological survey of India, MPs and state government के कुछ नॉमिनीज होंगे जो इसके पर्टिकुलर बोर्ड के मेंबर होंगे। और ये पर्टिकुलर बोर्ड साल में एक बार मिलेगा, और जो भी आर्कियोलॉजिकल रिलेटेड चीज़ें हैं ना, चाहे एएसआई के साथ हो, किस तरह से एजुकेशन को इंप्रूव करना है इस फील्ड में, स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में कॉपरेशन को कैसे बढ़ाना है in the field of archaeology, ये सारी चीज़ें इसके रिगार्डिंग काबा के अंदर आप डिस्कस कर सकते हो। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है रिगार्डिंग युवा टूरिज्म क्लब। तो देखो इसके रिगार्डिंग अभी न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि जो central board for school education है यानी कि सीबीएसई, उसने टूरिज्म मिनिस्ट्री के साथ मिलकर युवा टूरिज्म क्लब लाने की, मतलब जो, जो भी उसके सीबीएसई के कॉरस्पॉन्डिंग स्कूल्स हैं वहाँ पे युवा टूरिज्म क्लब को फॉर्म करने की बात हो रही है। तो जब देखो इस तरह के टूरिज्म क्लब बनेंगे ना हमारे स्कूलों के अंदर, तो कहीं ना कहीं हमारे जो बच्चे होंगे, जो, अ, स्टूडेंट्स हैं, वो एक तरह के एम्बेसडर्स बन पाएंगे। ठीक है, तो वो जो यंग एम्बेसडर्स डेवलप होंगे इनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ आएंगी। ठीक है, और कहीं ना कहीं आप देख रहे हो हमारा इंडिया कितना बड़ा है, हर स्टेट के अंदर कहीं ना कहीं ना टूरिज्म प्लेसेस हैं और हर किसी की अपनी अपनी यूनिकनेस है। तो इंडिया के पास ना अनलिमिटेड पोटेंशियल है एक तरह से टूरिज्म को प्रमोट करने का। और जब हम इसके अंदर हमारे जो युवा बच्चे हैं उनको इन्वॉल्व कर रहे हैं तो फ्यूचर के अंदर हमारी टूरिज्म की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ सकती हैं। और जब स्टूडेंट्स इन्वॉल्व होंगे तो उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ भी इंप्रूव होंगी, टीम वर्क, मैनेजमेंट, और साथ ही साथ किस तरह से टूरिज्म के अंदर इकोलॉजी का कॉन्सेप्ट हम इन्वॉल्व कर सकते हैं एंड जो इकोलॉजिकल टूरिज्म है उसको फर्दर प्रमोट कर सकते हैं। ये सारे के सारे कहीं ना कहीं युवा टूरिज्म क्लब के हम ऑब्जेक्टिव मान सकते हैं। तो काफ़ी डाइवर्स इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं। यहाँ पे देखो सभी का ही फायदा है, टूरिज्म मिनिस्ट्री के रिगार्डिंग है, इंडिया की इकोनॉमी इंप्रूव हो रही है, बच्चों को कल्चर के बारे में जानने को मिल रहा है, साथ ही साथ उनमें कुछ पर्टिकुलर क्वालिटीज जैसे कि टीम वर्क, लीडरशिप, ये सारी चीज़ें भी डेवलप हो रही हैं। तो इसके मल्टी फैसेटेड एडवांटेजेस इस पर्टिकुलर युवा टूरिज्म क्लब के आप नोट कर सकते हो।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.